साथियों, देखिए लोक प्रशासन की जो यूनिट नंबर सेकंड है, उस यूनिट नंबर सेकंड में जो लोक प्रशासन के जो सिद्धांत हैं, उन सिद्धांतों का अपना क्रम चल रहा था। तो इससे पहले हमने मानव संबंधी सिद्धांत एल्टन मेयो का और उससे पहले हेनरी फ्यूल का सिद्धांत हमने आपको समझा दिया है और उस जो हेनरी फ्यूल का जो शास्त्रीय सिद्धांत है उसके ऊपर भी हम वीडियो बना चुके हैं। और उससे पूर्व एक और सिद्धांत था और वो था एफ डब्ल्यू टेलर का मानव का वैज्ञानिक प्रबंध सिद्धांत। इन सब के बारे में हम वीडियो बना चुके हैं। आज ये इसके संबंध में आखिरी वीडियो है मैक्स वेबर के संबंध में। और मैक्स वेबर के बाद में अगला जो वीडियो होगा वो होगा प्रश्न उत्तरों का, यूनिट नंबर सेकंड का। तो बात कर लेते हैं मैक्स वेबर के संबंध में। और मैक्स वेबर ने जो सिद्धांत दिया है वो है नौकरशाही का सिद्धांत। कौन सा सिद्धांत दिया था? नौकरशाही, नौकरशाही का सिद्धांत, इसे फीताशाही कहा जाता है, इसका दिया था। तो इसका मतलब क्या, इनका पहले हम परिचय देखेंगे। परिचय, शक्ति एवं सत्ता, सत्ता के प्रकार, नौकरशाही के प्रकार और डब्ल्यू नहीं एफ एम मार्क्स के अनुसार नौकरशाही के प्रकार, आदर्श प्रकार, प्रकार की जो नौकरशाही प्रतिमान और फिर इनकी आलोचना देखेंगे और आलोचना के बाद में ये टॉपिक समाप्त हो जाएगा। देखिए परिचय, ये एक जर्मन शास्त्री थे। बहुत अच्छा प्रश्न यहाँ से आ सकता है कि जो मैक्स वेबर हैं वो कहाँ के थे शास्त्री, तो ये जर्मन शास्त्री थे। The theo the theories social and economics organisation, ये इनकी क्या है, एक पुस्तक थी। नौकरशाही उपागम का स्टंप माना इनको। और नौकरशाही, जो नौकरशाही है वो उसे ब्यूरोक्रेसी कहा जाता है। ब्यूरोक्रेसी में जो ब्यूरो शब्द है वो फ्रेंच भाषा का है और फ्रेंच भाषा का है, लेकिन जो ब्यूरो का जो अर्थ है वो है टेबल पर बिछाए जाने वाला कपड़ा, ठीक है। और देखिए तो इसमें हमने ये देखा तो क्रेसी जो शब्द से तात्पर्य है शासन व्यवस्था तथा तंत्र से लिया जाता है, यानी क्रेसी का अर्थ होता है शासन व्यवस्था और ब्यूरो का मतलब होता है डेस्क पर बिछाए जाने वाला कपड़ा, टेबल पर बिछाए जाने वाला कपड़ा। तो एक बहुत अच्छी लाइन है, यहाँ से एक कोटेशन कई बार पूछा जाता है कि सर्वप्रथम ब्यूरोक्रेसी शब्द का प्रयोग 1745 में फ्रेंच अर्थशास्त्री विसेंट डी गोरेन ने, क्या नाम था, फ्रेंच अर्थशास्त्री विसेंट डी गोरेन ने 1745 में सबसे पहले नौकरशाही शब्द का प्रयोग किया था, अर्थात ब्यूरोक्रेसी का प्रयोग किया था। और लिखा है इन्होंने, आजकल हमारे देश में एक नई प्रकार की बुराई, या ऐसे कह सकते हैं उन्होंने बीमारी शब्द का नाम लिया है, एक नई प्रकार की बीमारी या बुराई फैली हुई है जो जो या जिसने संपूर्ण समाज को जकड़ रखा है वो बुराई बुराई है। और इन, इन्होंने बीरोमेनिया, उस बुराई का नाम क्या बताया था? बीरोमोनिया यानी मेज का शासन। उस बुराई का नाम क्या होता था? बीरोमेनिया। मैक्स वेबर ने नौकरशाही पर सर्वाधिक अध्ययन किया, इससे अत्यधिक लोकप्रियता बनाया, परंतु लोकप्रिय बनाया, परंतु मैक्स वेबर से पहले और पश्चात अन्य अनेक विचारकों ने भी इस पर अपना विचार पेश किया था। तो एक हैं गिटा मोनोस्का, रॉबर्ट मिचलेस, मार्स कॉल मार्स और मार्स साथ में थॉमस कॉर्लाइल आदि ने भी नौकरशाही के क्षेत्र में अपना विशेष योगदान दिया था। देखिए, थॉमस कॉर्लाइल ने नौकरशाही को महाद्वीपीय कंटक या महाद्वीपीय जंजाल कहा है। ये प्रश्न कई बार पेपरों में पूछा जा चुका है। रॉबर्ट मिचलेस नौकरशाही के संबंध में अल्पतंत्र का लोह नियम प्रतिपादित किया था। तो ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है कि रॉबर्ट मिचलेस ने नौकरशाही के संबंध में अल्पतंत्र अल्पतंत्र का लोह नियम प्रतिपादित किया था। और देखिए, शक्ति एवं सत्ता, देखिए शक्ति एवं सत्ता, शक्ति वैधता सत्ता प्राधिकार। तो इन्होंने क्या माना था कि शक्ति वह अवधारणा है। देखिए शक्ति और सत्ता में अंतर क्या है। शक्ति वह अवधारणा है जिसमें कोई व्यक्ति दूसरे से अपनी इच्छा के अनुसार कार्य करवा लेता है, अर्थात दूसरों से कार्य करवाने संबंधी दबाव या बल शक्ति कहलाती है। सृजन यानी शक्ति सृजनात्मक होती है। सर्जी शक्ति क्या है? सृजनात्मक होती है, ये बनाई जाती है। और किसी भी प्रशासन के अंदर किया गया कार्य सत्ता पर आधारित होता है। भाई प्रशासन में जो कार्य किया जाता है वो सत्ता पर आधारित होता है। जैसे यहाँ देख लेते हैं अपन, नौकरशाही की अवधारणा सत्ता पर आधारित हो है, ना कि शक्ति पर। तो नौकरशाही की अवधारणा किस पर आधारित है? सत्ता पर। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इन्होंने सत्ता के बताए तीन प्रकार। तो मैक्स वेबर ने सत्ता के कितने प्रकार बताए हैं? मैक्स वेबर ने सत्ता के तीन प्रकार बताए हैं। नंबर एक, पारंपरिक सत्ता जो बहुत लंबे समय से चली आ रही है, प्राचीन सत्ता। करिश्माई सत्ता या इसे हम चमत्कारिक सत्ता भी कह सकते हैं। और यूनानी सत्ता यानी कानूनी सत्ता, तार्किक या वैधानिक सत्ता। कैसी? कानूनी, तार्किक या वैधानिक सत्ता। तो देखिए पारस्परिक को या देखिए थोड़ा सा पारंपरिक को जो परंपराओं से चली आ रही है, आस्था, परंपरा, विश्वास के आधार पर आदेशों का पालन, जैसे प्राचीन काल में राजा व प्रजा के साथ संबंध। देखिए प्रारंभिक काल में राजा प्रजा से अपने कार्य आराम से निकलवा लेते थे। समझ में आ रही बात?
इनके बीच में जो संबंध होता था आज्ञा पालन का, वो थी सत्ता। अब आप देखेंगे आगे, आगे देखेंगे करिश्माई सत्ता। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है करिश्माई सत्ता। व्यक्तित्व के अलौकिक गुण, जो व्यक्तित्व है किसी व्यक्ति विशेष का जो व्यक्तित्व है उसके जो अलौकिक गुणों की जो विशेषता के आधार पर आदेश का पालन, जैसे भाई महात्मा गांधी हैं तो इसके संबंधित बहुत व्यक्ति मिले हैं और हैं भी समर्थक। नेहरू जी हैं, कलाम हैं, अन्ना हजारे हैं, मार्टिन लूथर हैं, नेल्सन मंडेला जी हैं। तो निश्चित रूप से एक करिश्माई सत्ता है कि इनके पीछे लोगों के संबंध हैं। क्लियर है। अब देखिए कानूनी सत्ता, जो कानूनी सत्ता इसको सबसे इंपॉर्टेंट माना गया है, महत्वपूर्ण माना गया है। सोच के आधार पर आधुनिकता पर आधारित है, सबसे आधुनिक प्रकार की है और नौकरशाही का आधुनिक आधार है ये। अब देखते हैं नौकरशाही के प्रकार, कि नौकरशाही के प्रकार कितने बताए इन्होंने। नौकरशाही के प्रकार देखिए, मार्क्स के अनुसार, मार्क्स से, मार्क्स के अनुसार अभिभावक नौकरशाही, जातीय नौकरशाही, संरक्षक नौकरशाही और योग्यता आधारित नौकरशाही। पेपर में आ जाए कि मार्क्स के अनुसार कितने प्रकार की नौकरशाही है, तो चार प्रकार की नौकरशाही का उल्लेख किया है: अभिभावक नौकरशाही, जाति नौकरशाही, संरक्षक नौकरशाही और योग्यता आधारित नौकरशाही। देखिए अभिभावक नौकरशाही, इस नौकरशाही में सत्ता अपनी जनता की अभिभावक की तरह ध्यान रखती है। जातीय और नौकरशाही के बीच पितृत्व व संतान संबंध रहते हैं, जैसे प्राचीन काल में चीन में शुंग काल में नौकरशाही का गठन। जाति नौकरशाही, अगर जाति नौकरशाही के संबंध में देखें तो जाति वर्ग विशेष के लोगों को ही नौकरशाही में भागीदार बनाना, जैसे प्राचीन भारत में क्षत्रिय और ब्राह्मणों को ही नौकरशाही के कार्य दिए जाते थे। इंग्लैंड की केवल लॉर्ड सभा में ही नौकरशाही का, का प्रयोग किया जाता था। संरक्षक नौकरशाही, देखिए यूएसए में नौकरशाही जनता के संरक्षक की भांति देखभाल करती है। तो बात कर लेते हैं योग्यताएँ। योग्यता आधारित नौकरशाही ये सबसे आधुनिक प्रकार की है और खुली प्रतियोगी परीक्षाओं के आधार में, आधार पर भर्तियां की जा रही हैं। आधुनिक लोकतंत्र राज्यों में नौकरशाही, मतलब आधुनिक नौकरशाही को श्रेष्ठ माना गया है। आदर्श प्रकार की नौकरशाही के प्रतिमान, तो इसकी विशेषताएं हैं लिखित नियम कानून होते हैं इसके, और औपचारिक तार्किक संरचना पदसोपान होता है। योग्यता के आधार पर भर्ती प्रशिक्षण होता है। वेतन भत्ते और पारिश्रमिक होते हैं। कार्य विभाजन और कार्य विशेषीकरण, तटस्थता और अनामता, कैरियर सेवाएँ, जीवन वृत्ति सेवाएँ। मैक्स वेबर का आदर्श नौकरशाही प्रतिमान कानूनी तार्किकता पर आधारित है, जो कि पूर्ण तार्किक प्रतिमान, यह एक काल्पनिक यूटोपिया प्रतिमान है। तो देखना पेपर में अगर आ जाए, जो कॉल मार्क्स ने चार प्रकार की नौकरशाही का उल्लेख किया है, उनमें से कौन सी नौकरशाही को इसने इम्पोर्टेंट माना है वो देखना है। तो उन्होंने क्या माना है, वेबर का आदर्श नौकरशाही प्रतिमान कानूनी तार्किकता पर, जो कानूनी या वैधानिक जो नौकरशाही है उस पर इनका प्रतिमान आधारित है। तो पेपर में पूछ लिया जाए तो ये इम्पोर्टेंट है। तो देखिए इनकी आलोचनाएँ देख लेते हैं एक बार थोड़ी सी आलोचनाएँ। लक्ष्यों का विस्थापन सिद्धांत रॉबर्ट मर्टन, लक्ष्यों का विस्थापन सिद्धांत मर्टन, उद्देश्यों का विस्थापन सिद्धांत फिलिप सेल्जनिक, पेशेवर विकृति वार्नोट, पैसे संबंधी साइकोसिस डेविने और प्रशिक्षित अक्षमता यानी नौकरशाही प्रशिक्षित अक्षमता है, ऐसा थर्स्टन, थर्स्टीन बेबलिन ने कहा था। एक बहुत अच्छा कथन है, नौकरशाही अपनी गलतियों से भी सीखकर, सीखकर भी अपने व्यवहार में सुधार नहीं करती। ये कथन किसका है? वेरी इंपॉर्टेंट कथन है और यह है माइकल क्रोजियर का, माइकल क्रोजियर का कथन है और इसकी बुक है यानी ब्यूरो, ब्यूरोक्रेटिक फिनोमिनिया, ब्यूरोक्रेटिक फिनोमिना इनकी एक पुस्तक है। और भी देख लीजिए थोड़ा सा, विकासशील देशों के लिए ये उपयोगी नहीं है, ये किसने कहा था? ये कहा था रिक्स ने कि नौकरशाही विकासशील देशों के लिए उपयोगी नहीं है, रिक्स ने कहा था। मशीनी सिद्धांत कहा है साइमन बर्नोड ने, साइमन बर्नोड, बर्नोड ने इसे क्या कहा है? मशीनी सिद्धांत। आदर्श व प्रकार में विरोधाभास कार्ल फ्रेडरिक ने माना है। बंद व्यवस्था प्रतिमान के रूप में आलोचना की जाती है इस सिद्धांत की। तो देखिए हमने आज इस टॉपिक में जाना मैक्स वेबर का नौकरशाही सिद्धांत। मैक्स जो वेबर है, वेबर, मैक्स वेबर का नौकरशाही सिद्धांत। तो ये पेपर में कई बार पूछा जाएगा आपसे। जो नौकरशाही सिद्धांत है इसके समर्थक भी मैंने बताया है, इससे पहले कुछ लोग और भी काम कर चुके हैं, लेकिन लोक प्रशासन में मैक्स वेबर का जो नौकरशाही सिद्धांत है इट्स इम्पोर्टेंट. तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको इसका pdf चाहिए तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम से इसका pdf आपको प्राप्त हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद।